Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के बारे में। दोस्तों, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना को लेकर एक बड़ी अपडेट यहाँ पे जारी की गई है। पहले आप लोगों का जो प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना था वो जो है 2021 में ही समाप्त होने वाला था, यानी कि 2021 तक जो है इसका लिमिट रखा गया था। लेकिन दोस्तों अभी जो है आप लोगों का इसका लिमिट जो है उसको बढ़ा दिया गया है। अब कब तक आप लोग यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा, अब किस साल तक आप लोग को यहाँ पे प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना का लाभ मिल पाएगा, आज के इस वीडियो में हम जानकारी देने वाले हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे अगर आप जो है प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो किस तरीके से आप आवेदन कर पाइएगा वो भी जानकारी हम आप लोगों को यहाँ पे दे देंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक का देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। तो जैसा कि आप देख पाओ दोस्तों कि यहाँ पे मैंने जो जी न्यूज़ का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे ओपन कर रखा है। यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों आप लोग का बताया गया है कि pm awas yojana सरकार ने किया बड़ा फैसला, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो सरकार की तरफ से एक जो है फैसला किया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आप लोग का नीचे यहाँ पे जो जानकारी दिया गया है, यहाँ पे आप नीचे की जाए तो आप लोगों का बताया गया कि यूनियन कैबिनेट डिसीजन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आज हुई कैबिनेट की बैठक, बड़े फैसले लिए गए। कैबिनेट ने pradhan mantri aawas yojana ग्रामीण, यानी कि आप लोगों का जो pradhanmantri aawas yojana ग्रामीण है उसके लिए आप लोग का बताया गया है को 2024 तक जारी रखने को मंजूरी दी है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे आप लोगों का जो योजना है वो मार्च 2021 तक ही यहाँ पे जो है सीमित था, लेकिन अभी जो है उसको 2024 तक कर दिया गया है। यहाँ पे आप लोग को बताया दोस्तों कि केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि सरकार ने pm awas yojana ग्रामीण के तहत दो सौ पंचानवे करोड़ पक्के मकान देने का लक्ष्य रखा है। इसमें से नवंबर 2021 तक एक पॉइंट पैंसठ करोड़ पक्के आवास बना दिए गए हैं। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों का डेट बढ़ाने का सिर्फ यही एक मकसद है कि आप लोगों का जो यहाँ पे लिमिट था वो दो पॉइंट पंचानवे करोड़ यहाँ पे जो है मकान का लिमिट रखा गया था, लेकिन अभी तक जो है वो लिमिट यहाँ पे पूरा नहीं हुआ है, तो इसलिए जो है इसको यहाँ पे बढ़ा दिया गया है। 2024 तक जो है इसको जारी रखने के लिए मंजूरी दे दी गई है। अब इसमें जो है लाखों लोगों का यहाँ पे फायदा होने वाला है, वैसे लोगों का यहाँ पे फायदा होने वाला है जिनका कि यहाँ पे आवास योजना का लाभ नहीं मिला है, जिनको आवास योजना का यहाँ पे लाभ नहीं दिया गया है, तो उनको जो है इसमें लाभ दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हमारे पास जो है हिंदुस्तान का भी यहाँ पे जो है पड़ा हुआ है, यानी कि हिंदुस्तान का भी मैंने वेबसाइट ओपन कर रखा है। यहाँ पे भी आप लोगों का बताया दोस्तों कि pm awas yojana एक पॉइंट पचास करोड़ से ज्यादा मकान बनाएगी मोदी सरकार, मार्च 2024 तक है डेडलाइन, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है आप लोगों का जो डेडलाइन है उसको 2024 तक कर दिया गया है। तो ये जो है आपको सभी पेपर में देखने को मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पे लाभ नहीं मिला है तो ऐसे में आप जो है इसके लिए लाभ ले सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसका जो आवेदन है वो किस तरीके से होता है और pradhanmantri aawas yojana का आप लिस्ट किस तरीके से चेक कर सकते हैं, वो जानकारी हम आप लोगों को यहाँ पे दे देते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, आपको अपने गूगल में टाइप करना है वाई टी डी सी। मैं जो यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसे अपने गूगल में आप वाई टी डी सी टाइप करते हैं, सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको जो इस वेबसाइट पर चले आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको करना क्या है, थोड़ा सा आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख पाओगे प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना 2022 तो इस पर आपको जो है क्लिक करना है। इसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, कुछ इस तरीके से आप लोगों का जो वेबसाइट है वो जो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे मैंने आप लोग को ग्रामीण आवास योजना के बारे में पूरी जानकारी दे रखी है कि किस तरीके से आप लोग का आवेदन होगा, किस तरीके से आप यहाँ पे लिस्ट चेक कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आप जो है इसको एक बार पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि आप इसके लिए योग्य हैं या फिर नहीं हैं और आप इसमें किस तरीके से आवेदन कर पाएंगे उसका भी जानकारी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे करना है। नीचे करने के बाद यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों कि आप लोगों का ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक देखने को मिल रहा है। क्लिक here पे क्लिक करके आप जो है इस वेबसाइट पर आ सकते हैं और यहाँ से आप जो है लिस्ट भी चेक कर सकते हैं। अगर आपको लिस्ट चेक करने का यहाँ पे जो है जानकारी नहीं है कि किस तरीके से लिस्ट चेक करते हैं तो आपको हमारे चैनल पर जो यहाँ पे वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से भी आप जो है वीडियो को देख सकते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगी। तो यही जो है एक बड़ी अपडेट अभी जारी किया गया है। आप लोग का 2021 से जो डेट है उसको बढ़ाकर 2024 कर दिया गया है और 2024 में जो है लगभग डेढ़ करोड़ से ज़्यादा लोगों को जो है यहाँ पे प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना का लाभ दिया जाएगा। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट तक के लिए धन्यवाद।